Welcome to SONY ONLINE CLASSES. आज का टॉपिक है राजमहल का गौरवशाली इतिहास। साहिबगंज जिला में पहाड़ियों की गोद में बसा राजमहल का ऐतिहासिक महत्व है। गंगा नदी के दक्षिण पश्चिम भाग में स्थित यह क्षेत्र काफ़ी अविभाजित, कभी अविभाजित बिहार, बंगाल, उड़ीसा की राजधानी हुआ करता था। राजमहल की पहाड़ियाँ लगभग 567 मीटर की ऊंचाई तक है। घाटियों में संथाल जनजाति खेती करती हैं। ये जो उनकी घाटियाँ हैं, यहाँ पे संथाल जनजाति वो अपना एग्रीकल्चर का वर्क करते हैं। इसका महत्व और बढ़ जाता है जब मध्यकालीन भारत में बंगाल के सूबेदार और मुगल सेनापति मान सिंह ने तेलियागढ़ और गंगा नदी पर नियंत्रण के लिए पंद्रह सौ पंचानवे और पंद्रह सौ छियानवे में इस जगह को अपनी राजधानी के रूप में चुना था। 1608 में बंगाल की राजधानी तत्कालीन डक्का यानी जो आज हम उसे ढाका कहते हैं उसे बदल दी गई थी। हालांकि अस्थायी तौर पर 1639 से लेकर 1660 के बीच राजमहल ने अपनी प्रशासनिक स्थिति को वापस हासिल कर लिया था। राजमहल में बादशाह अकबर के समय की ऐतिहासिक महत्व की अकबरी मस्जिद आज भी है, जबकि बंगाल के नवाब मीर कासिम के समय के बनाए गए मस्जिद बहुत हद तक बेकार हो गई है। यहाँ मौजूद मुगल कालीन इमारतें ऐतिहासिक घटना को बयां करती हैं। राजमहल में गंगा किनारे स्थित प्रसिद्ध सह ए दलान आज भी मौजूद है। इसे बंगाल के गवर्नर शाह सूजा ने मानसिंह के सहयोग से बनवाया था। इस तरह से गाइज ये राजमहल का गौरवशाली इतिहास रहा। मुगलकालीन इमारतें ऐतिहासिक घटना को बयां करती हैं। राजमहल के गंगा किनारे स्थित प्रसिद्ध शाह दलान आज भी यहाँ पे मौजूद है। इसे बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मुगल कालीन से संबंधित है। तो गाइज मिलते हैं फिर न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जय हिंद।